Hey guys this is Aman and यार हमारे पास एक क्वेश्चन है। बेसिकली यार जो क्वेश्चन है ना, आपके ट्रायंगल Chapter में थर्ड एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। D is a point on side BC of triangle ABC. तो मैं पहले आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन में कोई भी फिगर ड्रॉ नहीं किया गया है, यानी कि फिगर आपके क्वेश्चन में नहीं दिया गया है, तो आपको खुद से ड्रॉ करना पड़ेगा। तो देखो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है। क्वेश्चन में बोल ये रखा है क्या कि D is a point on side BC of triangle ABC। तो सबसे पहले यार आपके पास ट्राइंगल ABC होना चाहिए। तो पहले क्या करेंगे हम, ट्राइंगल ABC ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। आंख बंद करके ड्रॉ कर दिया ABC। उसमें बोल ये रखा है कि आपका D है ना, D जो आपका कोई पॉइंट है किस साइड पे, BC, ठीक है। तो हमने क्या किया ना, BC पे हमने क्या किया, एक कोई पॉइंट रख दिया जिसका नाम इन्होंने दे रखा है D, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हमने क्या किया, अपने मर्जी से यानी कि अपने मन से हमने क्या किया, AD को ज्वाइन कर दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब दे रखा है सच डैट जो आपका एंगल ADC, आप देखो एंगल ADC कहाँ पे है, एंगल ADC यानी कि ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है वो किसके बराबर दे रखा है, एंगल BAC के, ठीक है। तो एंगल BAC के बराबर दे रखा है, यानी कि इस एंगल के बराबर है। तो बेसिकली यार आपके क्वेश्चन में दे रखा है कि आपका कोई ट्रायंगल ABC है, ठीक है, उसमें बोल ये रखा है ना कि BC पे कोई पॉइंट है D, ठीक है। तो आपने पहले क्या किया, डी पॉइंट बना दिया BC पे, और आपने क्या किया, AD को ज्वाइन कर दिया। और दे ये भी रखा है ना कि जो आपका ADC है यानी कि आपका ADC यानी कि ये वाला जो एंगल है वो किसके बराबर हो जाएगा, ये पूरे एंगल यानी कि BAC के, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यार बोल रखा है ना कि आप हमें ये शो करके दिखाओ, बेसिकली प्रूफ करके दिखाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैसे करेंगे, देखो इस क्वेश्चन काफ़ी आसान सा है, थोड़ा सा बस ध्यान देने की आवश्यकता है। देखो बेसिकली अब, अब अगर आप ध्यान देंगे कि आपका छोटा वाला एंगल किस ट्रायंगल में है, छोटा वाला जो आपका एंगल है, बेसिकली छोटा बोलना तो गलत होगा क्योंकि दोनों बराबर दे रखा है, तो आप थोड़ा सा ध्यान दो कि पहला जो एंगल है, मान लो हम, मैं इस एंगल को कंसिडर करता हूँ, मैं इस एंगल के बारे में सोचता हूँ, तो ये वाला एंगल किस ट्रायंगल में है। अब देखो कि ये वाला जो एंगल है ना वो आपका ट्रायंगल ADC में है। तो मैं क्या करता हूँ ना, उस ट्रायंगल को लिखता हूँ, ठीक है। मैं क्या करूँगा, इन ट्रायंगल, मैं क्या करूँगा, इन ट्रायंगल ADC लिख दो यार, ADC। मैंने क्या किया, एक ट्रायंगल ले लिया, कौन सा, ADC। और ये क्यों लिया, क्योंकि देखो एक एंगल है, जो एंगल दिया हुआ वो किस ट्रायंगल में है, ADC के, ठीक है, ऐसे ले लिया हमने, ऐसे सोचा, ठीक है। दूसरा एंगल किस ट्रायंगल में है, दूसरा एंगल तो ये पूरे की बात कर रहा है, तो पूरा वाला एंगल किस ट्रायंगल में है, ये पूरा वाला एंगल किस ट्रायंगल में है, तो आप देखेंगे तो आपका किस ट्रायंगल में है, ABC में, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ ना, लिख लेता हूँ क्या, पहला आपने कौन सा ट्रायंगल लिया, ADC, और दूसरा कौन सा आप ट्रायंगल ले लेंगे, दूसरा आप ट्रायंगल ले लेंगे, यहाँ पे मैं कर देता हूँ सी और हम्म, जो आपका इसको मैं ए कर देता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ बी। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बी ए सी लिखो, कुछ भी लिख लो यार, बी ए सी लिखो, ए बी सी लिखो, कोई फर्क पड़ता नहीं है। लेकिन सिमिलर में आपको पता होना चाहिए कि मैंने देखो यार, मैंने ये थोड़ा सा सोच के क्यों लिखा, आपको लगा होगा कि मैं सोच के क्यों लिख रहा हूँ। सोच के मैंने इसलिए लिखा क्योंकि आपको पता है कि जो आपका एंगल ए जो है, आपका जो एंगल ए है वो डी के बराबर है। तो देखो मैंने क्या लिखा है, एंगल ए जो है वो आपका एंगल, जो आपका ए है वो एंगल डी के बराबर है। तो देख सकते हैं आप, आपका जो एंगल ए है वो आपका एंगल डी के बराबर है, हाँ जी है, ठीक है। और क्या बराबर है, आप देख सकते हैं कि जो आपका एंगल सी है ना वो दोनों में कॉमन है, तो मैंने क्या किया दोनों को एक जगह लिखा है, ठीक है। और ए बी छोड़ दो, क्योंकि जब भी आपने दो एंगल को इक्वल दिखा दिया किसी भी दो ट्रायंगल में तो तीसरा खुद ब खुद इक्वल हो जाता है, आपको पता है। तो देखो हमने पहले क्या किया, पहला स्टेप यही था कि हमने कोई दो ट्रायंगल को कंसिडर किया। कैसे किया, ऐसे ही नहीं किया, हमने देखा कि हमारा जो पहला एंगल है वो किस ट्रायंगल में है, तो ए डी सी में था, तो हमने सीधा सीधा लिख लिया क्या, ट्रायंगल ए डी सी। दूसरा ट्रायंगल, दूसरा एंगल किस ट्रायंगल में है, तो बड़ा वाला ट्रायंगल में ऑब्वियसली दिख रहा है हमें, तो मैंने क्या लिखा बी ए सी लिख लिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हम इस ट्रायंगल में बात करेंगे, ठीक है। पहला तो यार आपका एंगल सेम दे रखा है इन दोनों ट्रायंगल में, तो हम क्या लिख देते हैं उसको, ठीक है। हम क्या लिखेंगे, छोटा वाला ट्रायंगल, छोटा वाला triangle A D C, A D C में कौन सा एंगल है, ए डी सी लिखो, एंगल ए डी सी वो बराबर किसके है, एंगल बी ए सी के, लिख लो एंगल बी ए सी के। और ये क्यों लिखा, क्योंकि भाई साहब ये तो गिवन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, ठीक है, गिवन है, बहुत बढ़िया। यानी कि ये वाला जो एंगल है वो इसके बराबर है, दे भी रखा है, ठीक है। अब आप देखेंगे कि जो आपका पहला वाला जो ट्रायंगल है ना, यानी कि जो छोटा वाला जो ट्रायंगल है, यानी कि ट्रायंगल ए डी सी, ये यही है ना ए डी सी, इसमें अगर आप देखेंगे ध्यान से कि जो आपका एंगल सी जो है, आपका जो एंगल सी है वो आ रहा है इसमें, हाँ जी आ रहा है। और आप बड़ा वाला ट्रायंगल देखेंगे, यानी कि आपका ट्रायंगल बी ए सी देखोगे, बी ए सी तो सी में भी तो आ रहा है यार, बी ए सी में भी आ रहा है। तो बेसिकली आप बोल सकते हैं कि ये जो कॉर्नर है ना, कॉर्नर जो है वो दोनों ट्रायंगल के लिए कॉमन है, तो एंगल भी कॉमन हो जाएगा। तो हम क्या करते हैं ना, दोनों कॉमन एंगल लिख देते हैं, चलो ठीक है। तो पहले छोटा वाले के लिए लिखते हैं angle A, angle A C D, angle A C D यानी कि छोटे वाले ट्रायंगल में वो बराबर किसके हो जाएगा, एंगल ए सी बी के, एंगल ए सी बी के। ये क्यों, क्योंकि भाई साहब ये कॉमन एंगल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, समझ आ गया बात, ठीक है। अब यार आपको पता है कि आपने दो एंगल तो यार इक्वल दिखा दिया है, तीसरा दिखाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अंडरस्टूड हो जाता है कि कभी भी आप, अगर आपको पता नहीं हो तो मैं बता दूं, कभी भी यार आपके पास कोई दो ट्रायंगल है और आपने क्या किया, दोनों, दोनों का दो दो एंगल क्या किया इक्वल दिखा दिया। जैसे कि यहाँ पे हमने दो ट्रायंगल लिया, दोनों का क्या किया दो दो एंगल इक्वल दिखा दिया, तो तीसरा अंडरस्टूड हो जाता है कि हाँ जी तीसरा इक्वल होगा। आप खुद भी सोचो कि आपके पास कोई दो ट्रायंगल है, आपने क्या किया दोनों का दो दो एंगल इक्वल दिखा दिया, तो तीसरा खुद ब खुद इक्वल हो जाएगा ना। क्यों? अगर आपको ऐसे समझ नहीं आना तो आप ऐसे भी सोच सकते हो कि आपके पास दो ट्रायंगल है, क्या किया आपने, मान लो ये वाला जो एंगल है ना वो आपने इसके बराबर दिखा दिया, ठीक है, ये वाला जो एंगल है वो इसके बराबर दिखा दिया, बचा ये वाला एंगल और ये वाला एंगल। अब एक बात बताओ, ये जो दोनों आपका जो एंगल जो था उसको सम करके 180 से माइनस करो तो ये एंगल आ जाएगा, हाँ जी आ जाएगा। सिमिलरली आप क्या करोगे, इन दोनों एंगल को सम करके 180 से माइनस करोगे तो ये वाला एंगल आ जाएगा। तो बेसिकली जब आप देखोगे ना, ऑब्जर्व करोगे, तो जो आपके ये दोनों जो एंगल है ना, तीसरा वाला एंगल वो भी इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो आपको दिखाने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ से आप क्या लिख सकते हैं, क्योंकि आपने दो एंगल इक्वल दिखा दिया, तीसरा अंडरस्टूड है, तो आप सिमिलर दिखा सकते हो, लिख सकते हो सिमिलर, हाँ जी लिख सकते हैं। तो बेसिकली आप देख सकते हो क्या कि यहाँ से हेंस आप लिख सकते हैं क्या, हेंस हेंस जो आपका ट्राइंगल ADC, क्या ट्राइंगल ADC वो सिमिलर हो जाएगा किसके, ट्राइंगल BAC के, किस क्या BAC के, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, लिख दिया हमने। अब आपको पता है, अब आपको क्या पता है कि कोई भी दो ट्राइंगल, कोई भी दो ट्राइंगल अगर सिमिलर है, कोई भी दो ट्राइंगल अगर सिमिलर है तो आप क्या लिख सकते हैं, उनका साइड का रेशियो है वो इक्वल लिख सकते हैं। हाँ जी, आपको मैंने बहुत बार बताया, तो आप ध्यान से सुन लें कि कभी भी यार आपका दो ट्राइंगल अगर सिमिलर है तो उनका जो साइड का रेशियो होता है उसको आप इक्वल लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो लिख देते हैं। हमने पहले इसे सिमिलर प्रूफ किया, अब इसका साइड का रेशियो लिखते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं लिखा है तो ध्यान से देखिए कैसे लिखते हैं। पहले ऐसे लिखते हैं, आपने पहले फर्स्ट से दो को उठाया तो हमने क्या लिखा, ए डी, ए डी बाई, इससे भी फर्स्ट का दो उठा लो, बी ए लिख दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, इक्वल टू। अब यार आपने फर्स्ट से दो लिख लिया, अब लास्ट से दो लिखो, तो लास्ट से दो क्या है, डी सी है, ठीक है, तो लिख लो क्या, डी सी बाई, अब इधर से भी लास्ट से दो ए सी लिख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, बहुत बढ़िया, इक्वल टू। अब एक बात बताओ, ये डी तो दो दो बार आ गया, डी इसमें भी दो दो बार आ गया, इसमें ए दो दो बार आ गया, तो अब हम क्या करते हैं ना, लास्ट एक लास्ट का लिखते हैं, एक फर्स्ट का लिखते हैं, ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, A C, A C by B C लिख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसे ही लिखने का तरीका है, गलत नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली आपने क्या किया, आपके पास एक सिमिलर ट्राइंगल आपने प्रूव किया, उसके बाद आपने क्या किया, साइड का रेशियो सेम दिखा दिया, ठीक है। अब एक बात बताओ, आपको प्रूव करना है सी ए स्क्वायर। अच्छा देखो तो यहाँ पे ए सी दिख रहा है या फिर सी ए दिख रहा है आपको? हाँ जी हमें दिख रहा है, क्या देख सकते हैं आप, ए सी दिख रहा है, ए सी या फिर सी ए दोनों सेम चीज़ है। ए सी इसमें भी दिख रहा है, इसमें भी दिख रहा है। तो हम क्या करते हैं, हम ऐसा करते हैं ना कि इन दोनों को उठा लेते हैं यहाँ से, इसकी आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमें इसमें भी एसी दिख गया, इसमें भी एसी दिख गया, तो हम क्या करते हैं इसे उठा लेते हैं, ठीक है। अब उठा के क्या करना चाहते हैं, तो देखिए हम क्या करना चाहते हैं, पहले इसे लिख लेते हैं। यहाँ पे आप लिखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे डी सी बाई ए सी है, हाँ जी डी सी बाई ए सी है, वो इक्वल हो जाएगा किसके, तो ए सी क्या है आपका, A C by A C by B C, हाँ जी ए सी बाई बी सी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब एक बात बताओ, हम क्या करते हैं ना कि दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इसको इधर फेंको, इसको इधर फेंको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो क्या आ जाएगा आपका, आपका आ जाएगा ए सी स्क्वायर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, is equal to, is equal to क्या आ जाएगा, B C into D C, लिख लो क्या, बी सी इंटू क्या, डी सी। प्रूव आपको क्या करना था, आपको प्रूव यही करना था कि जो सी ए है, सी ए का स्क्वायर, सी ए या फिर ए सी दोनों तो सेम बात है, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, is equal to C B. अच्छा सी बी दिख रहा है क्या, हाँ जी सी बी नहीं दिख रहा है लेकिन बी सी दिख रहा है, दोनों सेम ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। Into C D into D C दिख रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस उल्टा लिखा हुआ है हमने, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
आपको पता होगा कि यार आप सी डी लिखो या फिर डी सी लिखो, दोनों बराबर ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि लाइन सेगमेंट का बेसिकली आप डिस्टेंस मेजर करते हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो आपका ये प्रूव हो गया क्या, A C square is equal to B C into D C. तो बेसिकली आप लिख सकते हैं यहाँ से क्या, हेंस प्रूव्ड, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हेंस प्रूव्ड लिख सकते हैं आप। तो काफ़ी आसान सा सवाल था। हमने क्या किया, पहले ट्रायंगल को देख लिया ध्यान से कि कौन से दो ट्रायंगल उठाएंगे और उसमें से क्या क्या हमने पहले ये सिमिलर दिखा दिया, सिमिलर दिखा के हमने क्या किया, साइड का रेशियो सेम दिखाया, उसके बाद हमें जिसकी आवश्यकता था उस, आ, दो साइड के रेशियो को उठाया और फिर हमने थोड़ा सा सब सॉल्व किया तो हमें मिल गया आपका जो C A square is equal to C B into C D मिल गया। काफ़ी आसान सा सवाल था। और यार मैंने इसके भी, आ, पहले का क्वेश्चन करा रखा है तो बिल्कुल से आप जाके ज़रूर देखें, ठीक है। और इवन मैंने फिजिक्स भी करा रखा है, ठीक है, तो आप बिल्कुल जाके देख सकते हैं, ठीक है। अ, तो तब तक के लिए see you, have a good day, bye bye, take care. पढ़ते रहेंगे, खुश रहेंगे, ठीक है।